दोस्तों, अनचाहे बाल जो कि हम में से किसी को भी पसंद नहीं होता है, अगर आप भी अपने फेस की मोटी तीखे बालों से हो चुके हैं बहुत ही परेशान, तो आज का ये रेमेडी आपके लिए है। रेमेडी बहुत ही पावरफुल है, जिसे कि पहली दफ़ा में ही आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट दिखेगा। पूरी तरीके से नेचुरल है, जिससे कि आपकी स्किन को कोई भी हार्म नहीं पहुंचेगा और इसे बनाना और यूज़ करना बहुत ईजी है। मुझे अच्छा रिजल्ट मिला है तो आपको भी मिलेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस रेमेडी के लिए हमें चाहिए बनाना, लेकिन यहाँ पर जो कि है ना, हमें बनाना का यूज़ नहीं करना है, इसकी जो छिलके हैं छिलके का यूज़ करना है। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, इस छिलके की जो ऊपरी वाली परत एक पतली लेयर में होती है, ये देखिए, इन्हें हमें ना खरोच के निकाल लेना है। तो चम्मच की मदद से ये आराम से निकल जाता है, लेकिन आपको ध्यान इतना रखना है कि आपको हल्के हाथों से इस तरह से इसे निकालना है। सिर्फ ऊपरी वाली जो इसकी लेयर है उन्हें हमें लेना है, ठीक है। और बहुत ही कम क्वांटिटी में चाहिए, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इन्हें आपको एक कटोरी में ले लेना है, थोड़ा सा पानी, दो से तीन चम्मच के करीबन पानी ऐड करना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, लेना है नमक। तो यहाँ पर हमने लिए हैं सादा नमक, और पानी भी आप पीने वाला जो फिल्टर पानी है ना, उन पानी का यूज़ कीजिएगा। और नमक को इस तरह से अच्छी तरीके से मिक्स, मतलब सारी ही चीज़ों को हमें एक्चुअली अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब हम इसे रेस्ट होने के लिए छोड़ेंगे, ताकि ये अपना अच्छा वर्क दिखा पाए। लगभग आधे घंटे के लिए इन्हें हमें रेस्ट के लिए छोड़ना है। अब देखिए दोस्तों, जब तक ये रेस्ट हो रहा है तब तक हम नेक्स्ट प्रोसेस में बढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, इसके लिए लेना है मोटी तली का कोई भी आप बर्तन ले लीजिए, तवा इस तरह का, कढ़ाई, कुछ भी आप ले लीजिए, लेकिन मोटी तली का होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद इसके ऊपर आपको रखना है एक कटोरी और गैस को आपको ऑन कर देना है, लेकिन बिल्कुल धीमी आंच रखना है, ठीक है। अब देखिए हमें क्या करना है, लेना है हनी। तो यहाँ पर लगभग दो चम्मच की करीबन हमें हनी डाल देना है इस कटोरी में। फिर उसके बाद इस पर जब हल्की हल्की सी बबल आने लगे तो आपको ऐड करना है नींबू जूस। यहाँ पर देखिए दोस्तों, दो चम्मच नींबू का जूस है तो दो चम्मच पानी है। दोनों को ही अच्छी तरीके से मिक्स करके मैंने पहले से ही रखी हुई थी तैयार करके, तो उन्हें आपको इस स्थिति में ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद कंटिन्यू आपको इस तरह से चलाना है ताकि अच्छी तरीके से यह मिक्स भी हो जाए और तली से कहीं से यह चिपके ना, जले ना। फिर उसके बाद आपको ऐड करना है एक चम्मच शक्कर, और शक्कर ऐड करने के बाद इसे भी आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और ये पकते पकते अच्छी तरीके से मेल्ट भी हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, जितने भी चीज़ें हमें इस रेमेडी में ऐड करना है सारी चीज़ें आपको रसोई से मिल जाएंगे। और सबसे अच्छी बात है ये पूरी तरीके से नेचुरल है, जिससे कि आपकी स्किन को कोई भी किसी भी तरीके की हार्म नहीं पहुंचाएगा। लेकिन दोस्तों, इसे बनाते टाइम आपको ख़ास तौर में इसकी मेज़रमेंट पर आपको ख़ास ध्यान रखनी पड़ेगी, तभी जाके ये प्रॉपर तरीके से बन पाएगा और प्रॉपर तरीके से वर्क करेगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, जैसे ही शक्कर हल्का सा मेल्ट होने लगे तो उसके बाद आपको ऐड करना है बेसन। यहाँ पर आपको हाफ चम्मच के करीबन बेसन ऐड कर देना है।
और बेसन डालते टाइम एक चीज़ आप नोटिस कीजिए, देखिए छोटी-छोटी सी गुठलियाँ बननी शुरू हो जाती है। तो इस टाइम ना आपको कंटिन्यू इस तरह से चलाते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेनी है ताकि ये जो गुठलियाँ है अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और ये तले से बिल्कुल भी ना चिपके। अब देखिए कुछ देर इसे इसी तरह से मिक्स करते हुए पकाने के बाद जब ये बनने पे आए तो आपको थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड कर देनी है, जो कि एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होता है। अब देखिए इसे भी हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है और अब हम ना थर्टी सेकेंड के लिए इसे पकाएंगे और उसके बाद आपको गैस को ऑफ कर देना है। तो देखिए दोस्तों ये जो मिश्रण अभी बना है ना ये थोड़ा सा पतला है इसका कंसिस्टेंसी, लेकिन ये जब ठंडा हो जाएगा ना तो अपने आप ये ना ठीक हो जाता है। तो इसलिए हमें बस यहीं तक इसे पकाना है, इस स्टेज तक। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। तो देखिए दोस्तों अब ये ठंडा हो चुका है, लेकिन पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है, हल्का सा गर्म आपको रखना है। तो जब ये इस तरह से ठंडा होता है ना तो देखिए कितना गाढ़ा थिक हो जाता है। तो आप चाहें तो इसे ज़्यादा करके बना करके इकट्ठी मतलब स्टोर करके भी रख सकते हो और ये बिल्कुल ख़राब भी नहीं होता है, चाहे आप इसे फ्रिज में रखें तब भी या फिर बाहर रखें तब भी। दो महीना आप इसे आराम से स्टोर करके रख सकते हो। तो ज़्यादा इकट्ठी बना करके आप इसे स्टोर कर लीजिएगा। लेकिन हाँ, इसे अप्लाई करने से पहले हल्का सा आप गर्म कर लीजिएगा और हल्का सा गर्म करने के बाद ही आप इसे अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों जो मिश्रण हमने पहले तैयार किए हैं उसे हमें पहले अप्लाई करना है। तो इसे अप्लाई करने से पहले आप फेस को अच्छी तरीके से क्लीन कर लीजिएगा और कॉटन की हेल्प से आपको अपर लिप पर, कनपट्टी पर इस तरह से इस मिश्रण यानी कि इस लिक्विड को आपको अच्छी तरीके से लगा लेनी है। तो दोस्तों इसे इस तरह से अप्लाई करने से क्या होगा, अनचाहे बालों की जड़ें कमज़ोर पड़ जाएंगे। तो दोस्तों ये मिश्रण भी ना बहुत ही अच्छा वर्क करता है। तो इस तरह हमें सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप करनी है, आपको बढ़िया रिजल्ट चाहिए तो। अब देखिए इसे हम सूखने के लिए छोड़ेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये स्किन में ना अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है, सूख जाता है। अब हम क्या करेंगे, ये जो रेमेडी तैयार की है, मिश्रण हमने बनाए हैं पका करके, उन्हें लगाना है। तो यहाँ पर जैसे कि देखिए अपर लिप पर अच्छी तरीके से हमें फिंगर की हेल्प से लगा लेना है। तो इसे लगाते टाइम ना हेयर ग्रोथ की साइड से ही आपको इस तरह से लगा लेनी है। तो दोस्तों इस मिश्रण को आप पूरे फेस पे लगा सकती हो। ये नेचुरल रेमेडी है जिससे कोई नुकसान नहीं होगा आपकी फेस में, किसी भी तरीके की एलर्जी या फिर कोई इचिंग वगैरह बिल्कुल नहीं होने वाला है। तो अगर आपके फेस पे छोटी-छोटी सी रुई है, कई लोगों के ऐसे होते हैं कि कनपट्टी में हो गया, फोरहेड में हो गया या फिर चिन में, चिक पे बहुत ज़्यादा छोटे-छोटे से रुई होते हैं, तो आप इन्हें ना पूरे फेस पे बेफिक्र होकर के अप्लाई कर सकते हो। तो इसे अप्लाई करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसे सूखने के लिए छोड़ेंगे, लेकिन इसे हमें पूरी तरीके से ड्राई नहीं करना है। हल्के से गीले रहते ही आपको लेना है टिश्यू पेपर, चाहे तो आप कॉटन के कपड़े भी ले सकते हो, और टिश्यू पेपर की मदद से देखिए आपको हेयर ग्रोथ की ऑपोजिट डायरेक्शन से इस तरह से हल्के से रब करते हुए इन्हें रिमूव करना है। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से रब करने से जो हेयर होते हैं ना वो आपस में रगड़ खाते हैं और बहुत अच्छी तरीके से जड़ से निकल आते हैं। तो देखिए जो मिश्रण हमने पहले ही लगा के रखे थे इससे इनकी जड़ें कमज़ोर पड़ जाती हैं। दूसरी चीज़, ये मिश्रण बहुत ही चिपचिपी होती है। साथ के साथ इस तरह से ऑपोजिट डायरेक्शन से जब हम इस तरह रगड़ते हैं ना तो जितने भी हेयर होते हैं वो पहली दफ़ा में ही बहुत ही बढ़िया तरीके से साफ़ हो जाते हैं। और सबसे अच्छी बात, इस प्रोसेस से हेयर ग्रोथ धीरे-धीरे बिल्कुल कम हो जाता है और आपको किसी भी तरीके की दर्द भी नहीं होगा। वैसे तो जब हम पार्लर जाते हैं तो वैक्स या फिर थ्रेडिंग करवाते हैं तो कितना ज़्यादा दर्द होता है, ऊपर से हेयर ग्रोथ बहुत तेज़ी से होता है, मोटी-मोटी से हेयर निकल आते हैं। यहाँ पर लेकिन वो चीज़ नहीं होगा। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं पहली दफ़ा में ही बहुत ही बढ़िया तरीके से जो अनवांटेड हेयर है वो साफ़ हो चुके हैं। तो इस तरह ना आपकी फेस में किसी भी तरीके के कोई नुकसान भी नहीं होगा। जैसे कि कई बार क्या होता है एलर्जी या फिर ईचिंग वगैरह होने लगता है, लेकिन ये रेमेडी जिस प्रोसेस से बनाया गया है इससे आपकी स्किन को कोई भी हार्म नहीं होता है और आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लो करने लगता है, क्योंकि जितने भी डेड स्किन होता है वो रिमूव हो जाता है। एक तो देखिए आपकी फेस बहुत बढ़िया तरीके से ग्लो करने लगते हैं, साथ के साथ आपको अनवांटेड हेयर से परमानेंट तरीके से छुटकारा मिल जाएंगे। तो इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए, महीने में दो बार करके एटलीस्ट ज़रूर किया कीजिए। तो गारंटी है मेरा, इससे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। रेमेडी बहुत ही पावरफुल है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि औरों को भी हेल्प मिल सके। साथ ही साथ आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे भी पता चल सके मेरा वीडियो कहाँ कहाँ तक देखी जा रही है। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.